अथ श्रीदुर्गासप्तशती एकादशोऽध्यायः। देवताओं द्वारा देवी की स्तुति तथा देवी द्वारा देवताओं को वरदान। ध्यानम ओम बालरविद्युतिमिदुकिरीटा तुंकुचा नयंत्रयुक्तां स्मेरमुखी वरदांगुकुष्पाशाभीतिकरा प्रभजे भुवनेशी। मैं भुवनेश्वरी देवी का ध्यान करता हूँ। उनके श्रीअंगों की आभा प्रभात काल के सूर्य के समान है और मस्तक पर चंद्रमा का मुकुट है। वे उभरे हुए स्तनों और तीन नेत्रों से युक्त हैं। उनके मुख पर मुस्कान की छटा छाई रहती है और हाथों में वरद, अंकुश, पाश एवं अभय मुद्रा शोभा पाते हैं। ओम ऋषिरुवाच एक देव्या हते तत्र महासुरेन्द्रे सेन्द्राः सुरा वह्निपुरोगमास्तां कात्यायनी तुष्टुवुरिष्टलाभाद विकाशिवक्त्राब्जविकाशिताशाह। दो ऋषि कहते हैं, एक देवी के द्वारा वहां महादैत्यपति शुंभ के मारे जाने पर इंद्र आदि देवता अग्नि को आगे करके उन कात्यायनी देवी की स्तुति करने लगे। उस समय अभीष्ट की प्राप्ति होने से उनके मुख कमल दमक उठे थे और उनके प्रकाश से दिशाएं भी जगमगा उठी थीं। दो देवी प्रपन्नार्तिहरे प्रसीद प्रसीद मातर जगतोखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरी पाहि विश्वंक त्वमीश्वरी देवी चराचरस्य। तीन देवता बोले, शरणागत की पीड़ा दूर करने वाली देवी, हम पर प्रसन्न हो। संपूर्ण जगत की माता, प्रसन्न हो। विश्वेश्वरी, विश्व की रक्षा करो। देवी, तुम ही चराचर जगत की अधीश्वरी हो। तीन आधारभूता जगत्स्त्वमेका महीस्वरूपेण यतः स्थितासि अपा स्वरूप स्थितया त्वया दाप्यायते कृत्स्नमंग्यवीर्ये। चार तुम इस जगत का एकमात्र आधार हो, क्योंकि पृथ्वी रूप में तुम्हारी ही स्थिति है। देवी, तुम्हारा पराक्रम अलंघनीय है। तुम ही जल रूप में स्थित होकर संपूर्ण जगत को तृप्त करती हो। चार त्वं वैष्णवी शक्तिर्नन्त्वीर्या विश्ववस्य बीजं परमासि माया सम्मोहिता देवी समस्तमेतत् त्वं वै प्रसन्ना भुवि मुक्तिहेतुः। पांच तुम अनंत बल संपन्न वैष्णवी शक्ति हो, इस विश्व की कारणभूता परामाया हो। देवी, तुमने इस समस्त जगत को मोहित कर रखा है। तुम ही प्रसन्न होने पर इस पृथ्वी पर मोक्ष की प्राप्ति कराती हो। पांच तुम अनंत बल संपन्न वैष्णवी शक्ति हो, इस विश्व की कारणभूता परामाया हो। देवी, तुमने इस समस्त जगत को मोहित कर रखा है। तुम ही प्रसन्न होने पर इस पृथ्वी पर मोक्ष की प्राप्ति कराती हो। पांच विद्या समस्तास्तव देवी भेदाः स्त्रियः समस्ताः सकल जगत्सु त्वयैक्या पूरितं वैतत् का ते स्तुतिः स्तव्य प्राप्रोक्तिः। छह देवी, संपूर्ण विद्याएं तुम्हारे ही भिन्न भिन्न स्वरूप हैं। जगत में जितनी स्त्रियां हैं वे सब तुम्हारी ही मूर्तियां हैं। जगदम्ब, एकमात्र तुमने ही इस विश्व को व्याप्त कर रखा है। तुम्हारी स्तुति क्या हो सकती है? तुम तो स्तवन करने योग्य पदार्थों से परे एवं परावाणी हो। छह सर्वभूता यदा देवी स्वर्गमुक्ति प्रदायिनी त्वं स्तुता स्तुत्येका वा भवन्तु परमोक्त्यः। सात जब तुम सर्वस्वरूपा देवी स्वर्ग तथा मोक्ष प्रदान करने वाली हो, तब इसी रूप में तुम्हारी स्तुति हो गई। तुम्हारी स्तुति के लिए इससे अच्छी उक्तियां और क्या हो सकती हैं। सात सर्वस्य बुद्धिरूपेण जन्य हृदय संस्थिते स्वर्गापवर्गदे देवी नारायणी नमोस्तु ते। आठ बुद्धि रूप से सब लोगों के हृदय में विराजमान रहने वाली तथा स्वर्ग एवं मोक्ष प्रदान करने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। आठ कलाकाष्ठादिरूपेण परिणाम प्रदायिनी विश्वस्योपरतो शक्ते नारायणी नमोस्तु ते। नौ कला काष्ठा आदि के रूप से क्रमशः परिणाम, अवस्था, परिवर्तन की ओर ले जाने वाली तथा विश्व का उपसंहार करने में समर्थ नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। नौ सर्वमंगलमंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तु ते। दस नारायणी, तुम सब प्रकार का मंगल प्रदान करने वाली मंगलमयी हो, कल्याणदायिनी शिवा हो, सब पुरुषार्थों को सिद्ध करने वाली शरणागत वत्सला, तीन नेत्रों वाली एवं गौरी हो, तुम्हें नमस्कार है। दस सृष्टि स्थिति विनाशाना शक्तिभूते सनातनी गुणाश्रये गुणमय नारायणी नमोस्तु ते। ग्यारह तुम सृष्टि पालन और संहार की शक्तिभूता सनातनी देवी, गुणों का आधार तथा सर्वगुणमयी हो, नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। ग्यारह शरणागत दीनाथ परित्राण प्रायणे सर्वस्यार्तिहरे देवी नारायणी नमोस्तु ते। बारह शरण में आए हुए दीनों एवं पीड़ितों की रक्षा में संलग्न रहने वाली तथा सबकी पीड़ा दूर करने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। बारह हंसयुक्त विमानस्थे ब्रह्माणी रूपधारिणी कौशाम्भक्षरिके देवी नारायणी नमोस्तु ते। तेरह नारायणी, तुम ब्रह्माणी का रूप धारण करके हंसों से जुते हुए विमान पर बैठती तथा कुशमिश्रित जल छिड़कती रहती हो, तुम्हें नमस्कार है। तेरह त्रिशूल चंद्राहिधरे महावृषभवाहिनी माहेश्वरी स्वरूपेण नारायणी नमोस्तु ते। चौदह माहेश्वरी रूप से त्रिशूल, चंद्रमा एवं सर्प को धारण करने वाली तथा महान वृषभ की पीठ पर बैठने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। चौदह मयूर कुकुट वृते महाशक्तिधरेंघे कौमारी रूप संस्थाने नारायणी नमोस्तु ते। पंद्रह मोरों और मुर्गों।
से घिरी रहने वाली तथा महाशक्ति धारण करने वाली कौमारी रूपधारिणी निष्पापे नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। पंद्रह। एतत्कृत यत्कद्न त्वयाद्य धर्मद्विषा देवी महासुराणां रूपैर्नेक्यर्बहुधात्ममूर्तिं कृत्वाम्बिके तत्प्रकरोति कान्या। तीस देवी अंबिके, तुमने अपने स्वरूप को अनेक भागों में विभक्त करके नाना प्रकार के रूपों से जो इस समय इन धर्मद्रोही महादैत्यों का संहार किया है, वो सब दूसरी कौन कर सकती थी। तीस विद्यासु शास्त्रेषु विवेकदीपेष्वाद्येषु वाक्येषु च का त्वदन्या ममत्वगतेति महांधकारे विभरामयत्येतद्दीव विश्वम। इकतीस विद्याओं में ज्ञान को प्रकाशित करने वाले शास्त्रों में तथा आदिवाक्यों वेदों में तुम्हारे सिवा और किसका वर्णन है, तथा तुमको छोड़कर दूसरी कौन ऐसी शक्ति है जो इस विश्व को अज्ञानमय घोर अंधकार से परिपूर्ण ममतारूपी गड़े में निरंतर भटका रही हो। इकतीस रक्षांसी यत्रोग्रविशाश्च नागा यत्रोर्यो दस्युबलानि यत्र दावानलो यत्र तथाब्धिमध्ये तत्र स्थिता त्वं परिपासी विश्वम। बत्तीस जहां राक्षस, जहां भयंकर विश्वाले सर्प, जहां शत्रु, जहां लुटेरों की सेना और जहां दावानल हो, वहां तथा समुद्र के बीच में भी साथ रहकर तुम विश्व की रक्षा करती हो। बत्तीस विश्वेश्वरी त्वं परिपासी विश्वम विश्वात्मिका धार्यसीति विश्वम विश्वेश्वंदिया भवती भवन्ति विश्वाश्रया ये त्वयि भक्तिनम्राः। तैंतीस विश्वेश्वरी, तुम विश्व का पालन करती हो, विश्वरूपा हो, इसलिए संपूर्ण विश्व को धारण करती हो। तुम भगवान विश्वनाथ की भी वंदनीया हो। जो लोग भक्तिपूर्वक तुम्हारे सामने मस्तक झुकाते हैं, वे संपूर्ण विश्व को आश्रय देने वाले होते हैं। तैंतीस देवी प्रसीद परिपालन नोरिभीते अनित्यम यथासुर्वधादधुनव सद्यः पापानि सर्वजगतान प्रशमन नयाशु उत्पातपाकजनितांश महोपसर्गा। चौंतीस देवी प्रसन्न हो, जैसे इस समय असुरों का वध करके तुमने शीघ्र ही हमारी रक्षा की है, उसी प्रकार सदा हमें शत्रुओं के भय से बचाओ, संपूर्ण जगत का पाप नष्ट कर दो और उत्पात एवं पापों के फलस्वरूप प्राप्त होने वाले महामारी की स्तुति तथा देवी द्वारा देवताओं को वरदान।
अथ श्री दुर्गा सप्तशती एकादशोऽध्यायः। देवताओं द्वारा देवी आदि बड़े बड़े उपद्रवों को शीघ्र दूर कर दो। चौंतीस जब तक वर्षा नहीं होगी तब तक वे शाख ही सबके प्राणों की रक्षा करेंगे।
ध्यानम ओम बालरविद्युतिमिदुकिरीटा तुमकुचा नयनत्रययुक्तां स्मेरमुखी वरदांगुकुष्पाशा भीतिकरा प्रसीद त्वं देवी विश्वावर्तिहारिणी त्रैलोक्यवासिनामीड्ये लोकानां वरदा भव।
अड़तालीस प्रणतानां प्रभजे भुवनेशी मैं भुवनेश्वरी देवी का ध्यान करता हूँ, उनके श्रीअंगों की आभा विश्व की पीड़ा दूर करने वाली देवी, हम तुम्हारे चरणों पर पड़े हुए हैं, हम पर प्रसन्न हो।
पैंतीस प्रभात काल के सूर्य के समान है और मस्तक पर चंद्रमा का मुकुट है। वे उभरे हुए स्तनों और तीन नेत्रों से युक्त हैं।
त्रिलोक निवासियों की पूजनीय परमेश्वरी, सब लोगों को वरदान दो।
उनके मुख पर मुस्कान की छटा छाई रहती है और हाथों में वरद, अंकुश, पाश एवं सुरगणा वर मुद्रा शोभा पाते हैं।
पैंतीस देव्योवच छत्तीस वरदान अभय यन्मन से छत ओम ऋषिरुवाच एक देव्या हते तत्र महासुरेन्द्रे बोली छत्तीस वहने पुरोगमास्ताम तैयार हूँ, तुम्हारे मन में जिसकी इच्छा हो वो
तम वृणुध्वं प्रयच्छामि जगतामुपकारकम सैंतीस देवी सेन्द्राः सुरा देवताओं मैं वर देने को कात्यायनी तुष्टुवुरिष्टलाभाद विकाशिवक्त्राब्जविकाशिताशा।
दो ऋषि कहते हैं, एक देवी के द्वारा वहां महादैत्यपति शुंभ के मारे जाने पर देवा आदि देवता सर्वाबाधा प्रशमन त्रैलोक्यस्याखिलेश्वरी देवी की स्तुति करने लगे।
मांग लो। संसार के लिए उस उपकारक वर को मैं अवश्य दूंगी। सैंतीस इंद्र आदि देवता अग्नि को आगे करके उन कात्यायनी एवमेव त्वया उस।
कार्यमस्मद्वैरिविनाशनम उनतालीस देवता बोले, अड़तीस सर्वेश्वरी, तुम इसी प्रकार तीनों लोकों की समस्त बाधाओं को शांत करो और हमारे शत्रुओं का नाश करती रहो। उनतालीस देव्योवाच चालीस वैवस्वतेन्द्रे प्राप्ते अष्टाविंशति में युगे शुभो निशुंभश्च वायवुत्पत्स्येते महासुरो इकतालीस देवी बोली चालीस देवताओं वैवस्वत मन्वंतर के अट्ठाईसवें युग में शुंभ और निशुंभ नाम के दो अन्य महादैत्य उत्पन्न होंगे। इकतालीस नंदगोपगृहे जाता यशोदा गर्भसंभवा तत्स्तौ नाशयिष्यामि विंध्याचल निवासिनी बयालीस तब मैं नंदगोप के घर में उनकी पत्नी यशोदा के गर्भ से अवतीर्ण हो विंध्याचल में जाकर रहूंगी और उक्त दोनों असुरों का नाश करूंगी। बयालीस पुनर्प्यतिरौद्रेण रूपेण पृथिवीतले अवतीर्य हनिष्यामि वैप्रचित्तांस्तु दानवान तैंतालीस फिर अत्यंत भयंकर रूप से पृथ्वी पर अवतार ले मैं वैप्रचित नामवाले दानवों का वध करूंगी। तैतालीस भक्षयन्त्याश्च तानुग्रान वैप्रचित्तान महासुरा रक्ता दंता भविष्यन्ति दाडिमी कुसुमोपमाः चौवालीस उन भयंकर महादैत्यों को भक्षण करते समय मेरे दांत अनार के फूल की भांति लाल हो जाएंगे। चौवालीस ततो मां देवताः स्वर्गे मर्त्यलोके च मानवाः स्तुवन्तो व्याहरिष्यन्ति सततम् रक्तदंतिकाम पैंतालीस तब स्वर्ग में देवता और मर्त्यलोक में मनुष्य सदा मेरी स्तुति करते हुए मुझे रक्तदंतिका कहेंगे। पैंतालीस भूयश्च शतवार्षिक्यां नावृष्ट्यां नभसि मुनिभिः संस्तुता भूमौ संभविष्यामि योनिजा छियालीस फिर जब पृथ्वी पर सौ वर्षों के लिए वर्षा रुक जाएगी और पानी का अभाव हो जाएगा, उस समय मुनियों के स्तवन करने पर मैं पृथ्वी पर अयोनिजा रूप में प्रकट होऊंगी। छियालीस ततः शतेन नेत्राना निरीक्षिष्यामि यन मुनि कीर्तयिष्यन्ति मनुजाः शताक्षीमिति मां ततः सैंतालीस और सौ नेत्रों से मुनियों को देखूंगी, अतः मनुष्य शताक्षी इस नाम से मेरा कीर्तन करेंगे। सैंतालीस ततोहम खिला लोकमात्मदेह समुद्भवया भरिष्यामि सुराः शाकैरावृष्टः प्राणधारकयः अड़तालीस देवताओं, उस समय मैं अपने शरीर से उत्पन्न हुए शाकों द्वारा समस्त संसार का भरण पोषण करूंगी। जब तक वर्षा नहीं होगी तब तक वे शाक ही सबके प्राणों की रक्षा करेंगे। अड़तालीस शाकंभरीति विख्याति तदा यास्याम्यहं भुवि तत्रैव च वधिष्यामि।
दुर्गमाख्यम महासुरम। उनचास ऐसा करने के कारण पृथ्वी पर शाकंभरी के नाम से मेरी ख्याति होगी। उसी अवतार में मैं दुर्गम नामक महादैत्य का वध करूंगी। उनचास दुर्गा देवीति विख्यात तन्मे नाम भविष्यति। पुनश्चाह यदा भीम रूप कृत्वा हिमाचले पचास रक्षांसि भक्षयिष्यामि मुनीना त्रांकारणात् तदा मां मुनयः सवे स्तोष्यन्त्यानम्रमूर्त्य। इक्यावन इससे मेरा नाम दुर्गा देवी के रूप से प्रसिद्ध होगा। फिर मैं जब भीमरूप धारण करके मुनियों की रक्षा के लिए हिमालय पर रहने वाले राक्षसों का भक्षण करूंगी, उस समय सब मुनि भक्ति से नतमस्तक होकर मेरी स्तुति करेंगे। पचास इक्यावन भीमा देवीति विख्यात तन्मे नाम भविष्यति यदारुणाख्यस्त्रलोक्ये महाबाधा करिष्यति। बावन तब मेरा नाम भीमा देवी के रूप में विख्यात होगा जब अरुण नामक दैत्य तीनों लोकों में भारी उपद्रव मचाएगा। बावन तदाहं भ्रामा रूप कृत्वा संख्येयष्टपदं त्रैलोक्यस्य हितार्थाय वधिष्यामि महासुरं। तिरपन तब मैं तीनों लोकों का हित करने के लिए छह पैरों वाले असंख्य भ्रमरों का रूप धारण करके उस महादैत्य का वध करूंगी। तिरपन भ्रामरीति च मा लोकस्तदा स्तोष्यन्ति सर्वतः इत्थ यदा यदा बाधा दानवोत्था भविष्यति चौवन तदा तदावतीर्याः करिष्यामरिसंक्षयम्। ओम पचपन उस समय सब लोग भ्रामरी के नाम से चारों ओर मेरी स्तुति करेंगे। इस प्रकार जब जब संसार में दानवी बाधा उपस्थित होगी, तब तब अवतार लेकर मैं शत्रुओं का संहार करूंगी। चौवन पचपन इति श्रीमार्कण्डेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी माहात्म्ये देव्याः स्तुतिनाम एकादशोऽध्यायः। ग्यारह उवाच चार अर्धश्लोका एक श्लोका पचास एवं पचपन एवमादितः छह सौ तीस। इस प्रकार श्रीमार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में देवी स्तुति नामक ग्यारहवां अध्याय पूरा हुआ। ग्यारह।